Hi all, this is Anjali and welcome to my channel. So आज हम करेंगे कि किस तरह एक वेब पेज में हम ऑडियो एंड वीडियो फाइल्स को ऐड कर सकते हैं। सो ऑडियो फाइल्स मतलब आपके पास कोई MP3 फाइल है या आपके पास वेव फाइल है और इवन OGG फाइल है, तो आप उसे ऐड कर सकते हैं as an audio in your web page. Similar way आप एक वीडियो फाइल को भी ऐड कर सकते हैं। सो, अब हम देखेंगे कि किस तरह से ऑडियो एंड वीडियो फाइल्स को ऐड किया जाता है। जैसे कि अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पर एक ऑडियो फाइल मैंने ऐड की हुई है, तो मेरे पास ये कंट्रोल्स आ रहे हैं। जैसे ही मैं प्ले पे क्लिक करती हूँ, ये म्यूजिक प्ले होने लग जाता है और मैं इसे पॉज कर सकती हूँ, राइट? सो आप ये इसको कितनी देर तक भी प्ले कर सकते हो। एंड अब इसमें आपके पास ऑडियो ऐड किया कैसे गया है वो अगर हम देखें तो ये हमारे पास कोड है जिसमें आप टैग देख रहे हैं कौन सा है, ऑडियो। ऑडियो टैग यूज हुआ है। इसके आगे मैंने स्पेस देके कंट्रोल्स लिखा है। ये कंट्रोल्स लिखने की वजह से वो जो आपके पास बार आ रहा है जिसमें पॉज, प्ले और म्यूट का बटन है, सो वो बटन्स क्यों आ रहे हैं, क्योंकि ये कंट्रोल्स लिखा हुआ है। अगर मैं ये नहीं लिखूंगी तो आपके पास वो सारे कंट्रोल्स नहीं आएंगे, सिर्फ प्ले का बटन आएगा, right? Then you have to give the source कि आपको कहाँ से ये सोर्स मिल रहा है। तो सोर्स इज द टैग, उसका एट्रीब्यूट भी है SRC, that obviously stands for source, but आपको दोनों लिखने हैं। पहले सोर्स लिखेंगे, फिर आप एसआरसी लिखेंगे और उसके बाद अपनी फाइल का नाम देंगे। अगर आपकी MP3 फाइल सेम फोल्डर में है तो आप ऐसे नाम लिख सकते हैं, मेरी सेम फोल्डर में है, that's why I have written the name like this. अगर किसी ड्राइव में होगा तो आपको पूरा पाथ देना पड़ेगा जहां से भी आप उसको पिक कर रहे हैं। आप ऑनलाइन भी पिक कर सकते हैं। Type is equal to audio slash M P E G आपको लिखना है अगर आपकी MP3 फाइल है तो। अगर OGG फाइल है तो यहाँ पर स्लैश OGG हो जाएगा, राइट? और ये जो मैसेज है ये हम तब लिखते हैं कि बाय चांस कोई ऐसा ब्राउजर है जो ऑडियो को प्ले नहीं कर पा रहा है, तो उस जगह पर इंस्टेड ऑफ कमिंग कंट्रोल्स आपके पास ये मैसेज आ जाएगा। तो वो कंट्रोल्स को नहीं दिखा पा रहा है तो वो दिखा देगा कि ऑडियो शो नहीं हो सकता या ऑडियो प्ले नहीं हो सकता, ठीक है। इसके साथ एक एट्रीब्यूट और होता है जिसे कहते हैं ऑटो प्ले। ऑटो प्ले लिखने से क्या हो जाता है कि अगर मैंने ऑटो प्ले लिखा है और मैं इसको भी रिफ्रेश करती हूँ, so it is again supported in some browsers, in some it is not supported, like Chrome support नहीं करता है, पर आप दूसरे ब्राउजर में ट्राई कर सकते हो। तो ऑटो प्ले में वो अपने आप प्ले हो जाता है, बट जरूरी नहीं है कि वो हर ब्राउजर में ऐसे होगा। बाकी इमेजेस अगर आप यूज कर रहे हो तो इमेजेस तो आप डाउनलोड कर सकते हो जो बिना कॉपीराइट वाली इमेजेस होती हैं। वैसे ही साउंड फाइल्स भी जब हम डाउनलोड करते हैं तो you have various sites, like one of the site is there, तो ये साउंड मैंने यहाँ से डाउनलोड करी है, but you can download from any site which supports copyright free sounds, ताकि अगर आप कोई Sound यूज कर रहे हो तो या तो आप क्रेडिट देके यूज करो या फिर आप कॉपीराइट फ्री साउंड्स डाउनलोड कर सकते हो। सिमिलर वे आपको अगर वीडियो पुट करनी है, so if you have to put the video, तो आप ये टैग यूज करेंगे, इसका नाम होगा वीडियो। उसकी विड्थ कितनी आनी चाहिए, उसकी हाइट कितनी आनी चाहिए वो आप बता सकते हो, नहीं तो जो डिफॉल्ट विड्थ और हाइट है वो आ जाएगी। कंट्रोल्स मुझे शो करने हैं इसलिए मैंने इसके आगे कंट्रोल्स लिखा है। सेम टैग है, सोर्स के अंदर आपको सोर्स बताना है और फिर टाइप बताना है। तो मेरी फाइल जो है वो एमकेवी टाइप की है, सो मैंने लिख दिया test dot M K V, type में लिख दिया video slash M P V four. Again a message which you want to show in case video supported नहीं है। तो बाकी सब सेम है, सिर्फ ऑडियो और वीडियो टैग का डिफरेंस है। एंड वीडियो के केस में आप विड्थ और हाइट बता सकते हो, ऑडियो के केस में आपको विड्थ और हाइट नहीं बताना है। So let's save this. I wanted to appear on the next line, तो मैं यहाँ पर बी आर दे देती हूँ। तो मैंने इसको सेव किया, इसको जाकर मैंने रिफ्रेश किया। सो ये मैंने वीडियो यहाँ पर ऐड किया, देख रहे हो ये आ गई। अगर मैं प्ले पे क्लिक करूंगी तो ये मेरी वीडियो को प्ले कर देगा।
Who invented C language? तो सी लैंग्वेज जो है आप यूज करते हैं which is considered as the main language, कि अगर ये हमें समझ आ जाती है तो आगे की लैंग्वेजेस तो बड़े ही प्यार से समझ आ जाएंगी।
राइट?
So who invented this language? So correct answer for this question is Dennis Ritchie. जी हाँ, सो मिस्टर डेनिस।
अब एक पंथ दो काज हो गए, है ना। आपको पता चल गया ऑडियो और वीडियो कैसे ऐड करते हैं, आपको ये भी पता चल गया कि सी किसने बनाई थी। सो, आपकी सी की रिवीजन भी हो गई और आपको ऑडियो वीडियो टैग भी पता चल गया कि HTML में कैसे काम करता है। So this is your audio tag and the video tag, जिसकी हेल्प से हम एक HTML पेज के अंदर Sound इंसर्ट कर सकते हैं as well as video insert कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल से टैग है, बस याद होने चाहिए कि किस टैग से क्या होता है। तो HTML is a non procedural language. यहाँ पर आपको हर टैग ये बताता है क्या करना है, ये नहीं बताता कैसे करना है। So we tell what to do rather than telling how to do it. So it's a markup language. Use the tag, get the result. आपको टैग पता होना चाहिए, आपको उसके साथ यूज होने वाले एट्रीब्यूट्स पता होने चाहिए, and you're sorted. So that is it about adding audio and video files to your web page. So I hope ये समझ आया होगा. If yes, तो जरूर लाइक पे क्लिक कीजिए. Share the video with as many students as you can and make the channel reach maximum of people. Subscribe the channel if you haven't subscribed yet, and I'll see you in the next video. Till then, take very good care of yourself.